हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
वहीं कानपुर के बिकरू गांव में 2 जून के हत्याकांड में घायल कांस्टेबल अजय सेंगर ने सुनाई है उस रात की खौफनाक दास्तान। अजय सेंगर को तीन गोली लगी थी। कई दिन आईसीयू में रहने के बाद घर वापस आए हैं अजय सेंगर। पहली बार कैमरे पर उन्होंने बताया खूनी रात में क्या कुछ हुआ था।
सिपाही अजय सेंगर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और ये भी चश्मदीद गवाह हैं उस रात के जब बिकरू गांव में गोलीकांड हुआ था। पूरी कहानी एक बार आप बताइए कि क्या हुआ था, कितने बजे आप चले थे और कैसे कैसे पूरा घटनाक्रम होता चला गया।
जी सर, लगभग थाने बिठूर से सर ने कहा कि चलना है चौबेपुर। लगभग बारह साढ़े बारह बजा होगा। वहाँ से हम लोग साथ साथ चल दिए। तो हमको सिवली रोड पे गाड़ियाँ मिली चौबेपुर वाली वसीओ साहब की। वहाँ से हम लोग गए तो सीधा गांव पहुँचे। गांव के लगभग 200 मीटर दूर हम लोगों ने गाड़ियाँ खड़ी कर दी लाइट ऑफ करके, ताकि कोई जान ना पाए कि आए हैं। तो अंदर जा रहे थे तो सब लोग आगे हो गए, हम थोड़ा पीछे हो गए थे। लेकिन हम लंबे लंबे कदम आगे पहुंचे तो देखा जेसीबी लगी थी। लगभग दस लोग आगे पार कर चुके तो पीछे हम भी पार किए। तो सर ने बोला साथ में आओ, तो हम साथ में गए। तो देखा कि ऊपर एक शख्स खड़ा था। तो दिन आज देखा तो लगा कि वही vikas दुबे था। तो जैसे ही कहा कि पकड़ो पकड़ो, तो अचानक गोलियों की फायर होने लगी, मतलब अनगिनत गोलियां। पहली गोली हमको लगी, तीन गोलियां लगी आके। मैं गिरा, फिर उठा, वह दीवार की आड़ ली मैंने और सर ने, अजय कश्यप ने, और मैंने अंगोछा बांधा अपनी कमर पर। लेकिन जहां हम लोग खड़े थे वो सेफ जोन नहीं था। फिर बोले ऊपर से आवाज आई कि बम मारो। तो फिर हमें कोई वो दिखाई दी, ट्रॉली दिखाई दी। ट्रॉली लोहे की थी, इसलिए हमने उसका आड़ लिया, हमने आड़ लिया। फिर एक पुराना मकान था, उससे होते हुए हम लोग गांव के बाहर निकलने के प्रयास के लिए एक रास्ता हमको मिल गया। तत्काल हमारी सरकारी गाड़ी बोलेरो में खड़ी थी, तो साहब ने हमको और सबको एजेंसी के लिए साथ ले गए हम लोग को वहाँ से। साहब ने फ़ोन किया राहुल को, राहुल फ़ोन नहीं उठा। वह अनूप साहब को फ़ोन किया तो उनका फ़ोन उठा, बोला सर हम अभी हैं, सही हैं, सेफ हैं। और साहब ने सब आला अधिकारियों को वहाँ पे फ़ोन कॉल किया।